हेलो दोस्तों, Intelecto डॉट इन के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है और मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और लगातार अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो हम लोग लगातार आगामी UPPCS, RO/ARO और BEO के लिए जीएस के सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक की सीरीज को यहाँ पर कवर कर रहे थे और इस सीरीज के अंतर्गत आज ये आपकी आठवीं क्लास है, ठीक है। और इस क्लास में हम लोग विश्व की सभी प्रमुख झीलों के संदर्भ में चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो झीलों को पढ़ने से पहले हम लोगों को ये समझना थोड़ा सा जरूरी है कि यहाँ से प्रश्न क्या-क्या पूछा जा सकता है, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ से बनने वाले प्रश्नों को देखें तो सबसे पहला और जो सबसे मुख्य प्रश्न होता है वो यहाँ से बन के आता है झीलों की अवस्थिति को लेकर, ठीक है। सबसे ज़्यादा यहाँ से प्रश्न यही पूछा जाता है कि झील दे दी जाएगी और फिर आपसे पूछा जाएगा कि ये झील किस देश में अवस्थित है, ठीक है। या फिर ये भी पूछ लिया जाता है कि किस महाद्वीप में अवस्थित है, या फिर ये भी पूछ लिया जाता है कहीं-कहीं पर कि ये जो झील है वो किन देशों से घिरी हुई है, यानी कि झील के सीमावर्ती देशों के संदर्भ में भी पूछ लिया जाता है। तो जहां पर इस तरीके का फैक्ट होगा हम लोग उसको भी कवर करेंगे। दूसरा यहां से क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा बनता है वो बनता है कि कौन सी खारे पानी की विश्व की सबसे बड़ी झील है, कौन सी ताजे पानी की विश्व की सबसे बड़ी झील है, या फिर कौन सी सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित नौकागम्य झील है, या फिर बहुत सी ऐसे ही करके जो बड़ी के संदर्भ में होता है, प्रत्येक महाद्वीप के संदर्भ में पूछ लेगा कि कौन अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है, कौन एशिया की सबसे बड़ी झील है, इस तरीके से कौन विश्व की सबसे ज़्यादा खारे पानी की झील है। तो इस तरीके की चीज़ें झील वाले चैप्टर से देखने को मिलती हैं। और मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अपने विभिन्न परीक्षाओं में एक प्रश्न झीलों से जरूर पूछता है। तो इस वीडियो को बहुत ही अच्छी तरीके से देखिए, आपको श्योर शॉट यहाँ से आगामी परीक्षाओं में जो ये हैं इनमें एक क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। तो यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं। हम लोग महाद्वीप के अनुसार चलेंगे। तो सबसे पहले जिन झीलों की हम बात करेंगे वो हैं एशिया की झीलें। तो सबसे पहले बात करते हैं Baikal jheel की, ठीक है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जो Baikal jheel है ये दुनिया की सबसे प्राचीन और गहरी झील है। और इसकी अवस्थिति की बात करें तो यह झील रूस के साइबेरिया क्षेत्र के दक्षिण भाग में स्थित है और यह एक मीठे पानी की झील है, ठीक है। तो दुनिया की सबसे गहरी और प्राचीन झील आपकी बैकाल। और यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखना है कि यह मीठे पानी की झील है। झीलों के संदर्भ में जब भी आप पढ़ें तो ये जरूर देख लें कि ये मीठे पानी की है या फिर खारे पानी की है। तो Baikal jheel जो है वो मीठे पानी की है, ठीक है। और ये जो मीठे या खारे पानी वाला जो मामला होता है ये कुछ ही झीलों के संदर्भ में आपको याद रखना है। ऐसा नहीं है कि विश्व की सभी झीलें हैं तो सबके बारे में हम इस तरीके का फैक्ट याद रखेंगे। कुछ ही झीलें हैं वो मैं आपको बताता चलूंगा। तो बैकाल के संदर्भ में याद रखना। और इसकी अवस्थिति कहाँ है? रूस के साइबेरिया वाले भाग में, वहां पर यह झील पाई जाती है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है। तो ये आपकी है Baikal jheel, जो रूस के साइबेरिया का दक्षिण वाला भाग है, यहीं पर है आपकी Baikal jheel, ठीक है। उसके बाद अगला जो है, अगली झील जो है वो है अरल सागर। और यह कहाँ पर स्थित है? यह मध्य एशिया में स्थित एक झील है और इसको इसके बड़े आकार के कारण सागर कहा जाता है। बात बाकी ये जो झील है ये कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान से घिरी हुई है। तो अरल सागर की अवस्थिति कहाँ है? मध्य एशिया में, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के समीप, ठीक है। यानी कि ये अरल सागर कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के मध्य में घिरा हुआ है। बात बाकी इसको बड़े आकार के कारण सागर का नाम दिया गया है। तो अरल सागर को भी हम लोग मैप में देख लेते हैं। ये रहा आपका अरल सागर, ठीक है। मैं मैप में एक एक करके दिखाता चल रहा हूं ताकि आपको याद करने में आसानी रहे। उसके बाद अगला जो है वो है कैस्पियन सागर। ये भी एक झील है, लेकिन बड़े आकार के कारण इसको भी सागर का दर्जा दिया गया है। तो कैस्पियन सागर मध्य एशिया में स्थित एक झील है और क्षेत्रफल के हिसाब से यह विश्व की सबसे बड़ी झील है। ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो कैस्पियन सागर। बात बाकी आपको ध्यान रखना है कि जो कैस्पियन सागर है वो खारे पानी की एक झील है, तो इस फैक्ट को याद रखिए। अब देखो एक क्वेश्चन पूछा गया था कि कैस्पियन सागर किन किन देशों से घिरा हुआ है, यानी कि इसके तटवर्ती देश कौन कौन से हैं। तो याद करिए तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान, रूस, अजरबैजान, ईरान, ठीक है, इसके तटवर्ती देश हैं। कौन कौन से? तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान, रूस, अजरबैजान और ईरान। बात बाकी मैंने आपको पहले भी बताया था, फिर मैं रिपीट कर रहा हूं कि जो कैस्पियन सागर है वो खारे पानी की झील है। ठीक है, बात बाकी कैस्पियन सागर एक आंतरिक सागर भी है। ठीक है, इस ये इतना इतनी बड़ी है ये कि ये एक आंतरिक सागर भी है। बात बाकी एक फैक्ट आपको और याद यहां से रखना है कि जो अजरबैजान की राजधानी है बाकू, वह कैस्पियन सागर के तट पर बसा हुआ सबसे बड़ा शहर है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कैस्पियन सागर के तट पर बसा हुआ सबसे बड़ा शहर कौन सा है, तो कौन सा है? बाकू। बाकू जो कि अजरबैजान की राजधानी है। ठीक है, तो ये हो गया कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर को हम लोग मैप में भी देख लेते हैं एक बार। ये है कैस्पियन सागर, ठीक है, अच्छे से देख लीजिए, बैकाल, अरल और कैस्पियन सागर। उसके बाद अगली है पैगोंग झील, या फिर जिसे पैगोंग त्सो भी कहते हैं, और इस झील की अवस्थिति है भारत चीन सीमा पर। इस झील के क्षेत्र की बात करें तो इसका 45 किलोमीटर का क्षेत्र लगभग भारत में स्थित है और 90 किलोमीटर का क्षेत्र चीन में पड़ता है। ठीक है, बाद बाकी इसी झील से भारत व चीन के मध्य वास्तविक नियंत्रण रेखा गुजरती है। इस झील का जो 45 किलोमीटर वाला भारतीय भाग है इस पर भारत का नियंत्रण है, जबकि शेष पर चीन का नियंत्रण है। ठीक है, इस झील को भी देख लेते हैं, नाम से ही आप समझ जाइए थोड़ा सा। पैगोंग त्सो कहाँ पर है? भारत चीन सीमा पर। ये झील 45 किलोमीटर के क्षेत्रफल में भारत में और 90 किलोमीटर के क्षेत्रफल में कहाँ पर फैली हुई है? चीन में। और जो भारत चीन की वास्तविक नियंत्रण रेखा है वो इसी झील से होकर गुजरती है। ठीक है, तो इसको भी देख लें।
खैर आप लोग इतना सभी जानते हैं, जैसे ये भारत है तो यहाँ पर ये आपकी पैंगोंग त्सो झील स्थित है, ठीक है, भारत चीन सीमा पर। अगला देखिए, अगला है वॉन झील, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछी जाती है। तो जो वॉन झील है वो कहाँ पर स्थित है? वो है तुर्की में स्थित। और ये झील क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि यह विश्व की सर्वाधिक खारे पानी की झील है, ठीक है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि विश्व की सर्वाधिक खारे पानी की झील कौन सी है? वॉन झील। या फिर ऐसे भी पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से किस झील का पानी सर्वाधिक खारा है? तो वो है वॉन झील। और ये कहाँ पर स्थित है? ये तुर्की में स्थित है, ठीक है। इसको भी थोड़ा सा अगर मैप में देखें, देखते हैं कि नहीं, ये कहीं इधर की तरफ होगी, इसमें दिया नहीं गया है, ठीक है। तुर्की जो ये वाला क्षेत्र है यहाँ पर, इसी के पास कहीं। उसके बाद अगली जो आपकी झील है वो है वालकास झील, ठीक है। और ये कहाँ पर है? यह है कजाकिस्तान में। ये एशिया की सबसे बड़ी झीलों में से एक है, ठीक है। तो बालकास झील कहाँ पर है? कजाकिस्तान में, ठीक है। उसके बाद उर्मी, उसके बाद बात करें इनले झील, तो इनले झील कहाँ पर है? म्यांमार में। देखो मैप पर हमेशा इंपॉर्टेंट झीलें ही दर्शाई जाती हैं, बाद बाकी ये कुछ झीलें ऐसी हैं जो बहुत ज़्यादा मैप के नज़रिए से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का अब एक ट्रेंड बन चुका है कि वह ऐसी चीज़ें पूछ रहा है कि जो थोड़ी सी छुपी हुई हैं। जैसे कि आप देखेंगे Baikal jheel के बारे में सबको पता है, कैस्पियन सागर के बारे में सबको पता है। ऐसे ही आप जब वहाँ पर पहुँचेंगे अफ्रीका महाद्वीप में तो विक्टोरिया झील के बारे में सबको पता है, ठीक है। तो जो मुख्य झीलें हैं अब लगभग बच्चे को उनके बारे में पता होता है। इसीलिए आयोग ने अब एक ट्रिक नई स्टार्ट करी है कि वो कुछ ऐसी चीज़ों को सामने लेके आता है जो आपको किताबों में भी देखने को नहीं मिलती हैं। तो ये सारी फिर वही झीलें हैं, हो सकता है इनका नाम भी आपने कभी ना सुना हो, लेकिन परीक्षा की दृष्टि से ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनले झील की बात करें, कहाँ पर है? म्यांमार में।
देखिए फाइव फ्लावर झील कहाँ पर है? चीन में। अब फाइव फ्लावर झील बहुत बार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अपने विभिन्न परीक्षाओं में पूछ चुका है इस झील के संदर्भ में, ठीक है। टोबा झील देखिए, ये भी पूछी जा चुकी है। तो टोबा झील कहाँ पर है? ये है इंडोनेशिया में। बाद बाकी आपको ध्यान रखना है ये फैक्ट इसका कि टोबा झील एक क्रेटर झील का उदाहरण है। अब आप सोचेंगे कि ये क्रेटर झील क्या होती है, तो देखो जो ज्वालामुखी होता है, ठीक है, ज्वालामुखी जो होता है उसका लावा जहां से निकलता है विस्फोट के दौरान उसे क्या बोलते हैं? क्रेटर बोलते हैं। तो जब लावा एकदम निकलता है तो इतना जो पार्ट होता है ये उड़ जाता है और यहाँ पर एक गड्ढा जैसा बन जाता है, और जब बारिश होती है तो ये गड्ढा पानी से भर जाता है, और जब ये लंबे समय तक पानी से भरता रहता है तो ये एक झील का स्वरूप ले लेता है और इसी को बोलते हैं क्रेटर झील। तो जो टोबा झील है इंडोनेशिया की, ये एक क्रेटर झील का ही उदाहरण है, ठीक है। उसके बाद उर्मिया झील की बात करें तो ये कहाँ पर है? ये है ईरान में। उसके बाद टोनले सप झील की बात करें तो ये कहाँ पर है? कंबोडिया में। और लोपनूर झील की बात करें तो ये कहाँ पर है? ये है चाइना में। तो ये सभी हो गई एशिया की प्रमुख झीलें। अब हम लोग बात करते हैं अफ्रीका के झीलों की। तो सबसे पहले है विक्टोरिया, ठीक है। तो विक्टोरिया अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। आपसे प्रश्न पूछा जाए कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो ये है विक्टोरिया। बात बाकी आपको ध्यान रखना है कि विक्टोरिया झील से ही होकर विषुवत रेखा गुजरती है, ठीक है। अब देखते हैं कि विक्टोरिया झील की सीमा किन-किन देशों से लगती है, तो तंजानिया, युगांडा और केन्या, तीन देशों से विक्टोरिया झील की सीमा लगती है। कौन-कौन से देश हैं? तंजानिया, युगांडा और केन्या। बाद बाकी आपको याद रखना है, यह विश्व की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि विश्व की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, तो ये है विक्टोरिया झील। अब आप लोग कहेंगे कि सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो ये सुपीरियर lake है, जो कि उत्तर अमेरिका महाद्वीप में अभी जब हम पहुंचेंगे तब उसके बारे में पढ़ेंगे। अभी सिर्फ इतना याद रखिए कि विश्व की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है विक्टोरिया झील, ठीक है। विक्टोरिया झील का पानी अफ्रीका की द ग्रेट रिफ्ट वैली, जिसे कि महान दरार घाटी भी कहते हैं, उसमें भी जाता है। तो ये फैक्ट याद रखना, विक्टोरिया झील का पानी अफ्रीका की द ग्रेट रिफ्ट वैली में भी जाता है। तो ये बात हो गई विक्टोरिया झील की। इसे मैं आपको मैप पे भी दिखा देता हूं। ये आपकी रही विक्टोरिया झील, ठीक है। ये, ये आपका है अफ्रीका महाद्वीप और यहीं पर है विक्टोरिया, जो कि पूरे अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है, यानी कि मीठे पानी की झील। और देश याद रखना, तंजानिया, युगांडा और केन्या की सीमा इस झील से लगती है। उसके बाद मालावी झील की बात करें तो मालावी झील भी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है और इसकी सीमा लगती है तंजानिया, मालावी और मोजाम्बिक से। बाद बाकी मालावी झील को न्यासा झील भी कहते हैं, ठीक है। मैप में अगर मैं इसको दिखाऊं तो ये यहाँ पर है न्यासा झील, ये, ठीक है, ये रही आपकी न्यासा झील। उसके बाद अगली जो झील है वो है टंगानिका झील, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो टंगानिका झील कहाँ पर? अफ्रीका महाद्वीप में तो स्थित है ही, और यह विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील है। दुनिया की सबसे गहरी झील कौन थी? अभी मैंने आपको बताया बैकाल। और अब दूसरी सबसे गहरी झील कौन सी है? टंगानिका, ठीक है। बात बाकी यह विश्व की सबसे लंबी ताजे पानी की झील भी है, ठीक है। तो इसके संदर्भ में दो फैक्ट याद रखना, एक तो यह विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील है और दूसरा फैक्ट ये है कि यह विश्व की सबसे लंबी ताजे पानी की झील है। बाद बाकी सीमा भी देख लो तो टंगानिका झील की जो सीमा है वो तंजानिया, बुरुंडी, कांगो और जाम्बिया से लगती है। बाद बाकी टंगानिका झील को मैं आपको मैप पर भी दिखा देता हूं। तो ये रही टंगानिका झील, ठीक है, ये।
<clears throat> अच्छे से देख लीजिए। उसके बाद हम लोग बात करते हैं तुर्कान झील की, ठीक है। तो तुर्कान झील जो है वो अफ्रीका महाद्वीप के केन्या में स्थित है और अफ्रीका के भूमध्य रेखीय झील तंत्र में शामिल झीलें तुर्कान, न्यासा, एल्बर्ट और टंगानिका, ठीक है। तो अफ्रीका में एक भूमध्य रेखीय झील तंत्र शामिल है, शामिल है जो भूमध्य रेखा जहां से गुजरती है उसी के आसपास जो झीलें हैं उन्हें भूमध्य रेखीय झील तंत्र कहते हैं। तो इनमें अगर हम देखें तो तुर्कान झील शामिल है, ठीक है, न्यासा झील शामिल है, ये वाली जिसे मालावी झील भी कहते हैं, एल्बर्ट झील शामिल है एक, और ये टंगानिका झील शामिल है। तो ये याद रखना, क्वेश्चन खूब पूछा जाता है कि अफ्रीका महाद्वीप के भूमध्य रेखीय झील तंत्र में कौन-कौन सी झीलें आती हैं। तो टंगनिका हो गई, न्यासा हो गई, एल्बर्ट हो गई और एक आपकी हो गई कौन सी, तुर्कान झील, ठीक है। तुर्कान झील को मैं आपको मैप में भी दिखा दूं, ये रही आपकी तुर्कान झील और यहीं से भूमध्य रेखा ये देखो निकल रही है, ठीक है, ये भूमध्य रेखा निकल रही है और इसी के पास जो ये झीलें स्थित हैं इन्हीं को भूमध्य रेखीय झील तंत्र कहते हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि न्यासा, टंगनिका, तुर्कान और एल्बर्ट झील शामिल हैं, ठीक है। उसके बाद एल्बर्ट झील की बात करें, देखो ये भी आ गई, तो ये कहाँ पर है, ये युगांडा और कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के बीच स्थित है। एल्बर्ट झील कहाँ पर है, युगांडा और कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के बीच। टाना झील की बात करें तो ये कहाँ पर है, ये इथोपिया में है टाना झील। बोल्टा झील की बात करें, पूछी जा चुकी है, कहाँ पर है, ये घाना में है। नासिर झील की बात करें तो ये कहाँ पर है, ये मिस्र में है और यहाँ से नील नदी मिस्र, मिस्र में प्रवेश करती है, ठीक है। तो नासिर झील कहाँ पर है, मिस्र में है और यहीं से नील नदी मिस्र में प्रवेश करती है। बात बाकी करीबा झील की बात करें तो ये जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा पर है। करीबा झील कहाँ पर है, जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा पर। तो ये सारी हो गई आपकी अफ्रीका महाद्वीप की झीलें। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की झीलों की। ठीक है, तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की झीलों में सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो है ग्रेट लेक्स या फिर महान झीलें। तो ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में कनाडा और यूएसए की सीमा पर स्थित ताजे पानी की पांच झीलों का समूह है और इन समूह, इन पांचों झीलों के समूह को ग्रेट लेक्स या फिर महान झीलों की संज्ञा दी गई है। अब देखते हैं कि इन ग्रेट लेक्स में कौन-कौन सी पांच झीलें शामिल हैं। तो नाम याद करिए, सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरॉन, इरी और ओंटारियो। पांच झीलें ग्रेट लेक्स में शामिल हैं, सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरॉन, इरी और ओंटारियो। ये पांचों झीलें कहां पर हैं? यूएसए और कनाडा की सीमा पर। ठीक है, बाद बाकी ये पांचों झीलें कैसी हैं? ताजे पानी की झीलें हैं। अब देखो यहां पर एक फैक्ट याद रखना कि इन झीलों में से चार जो झीलें हैं वो कहां पर हैं? वो अमेरिका और यूएसए की, सॉरी, अमेरिका और कनाडा की सीमा पर हैं, जबकि एक पांचवी जो झील है मिशिगन, वो पूरी तरीके से अमेरिका में स्थित है। तो इस बारे में बहुत फैक्ट बनता है, तो ध्यान रखना कि जो सुपीरियर, ह्यूरॉन, इरी और ओंटारियो, ये जो झीलें हैं ये यूएसए और कनाडा की सीमा पर हैं और इसमें जो मिशिगन है वो पूरी तरीके से अमेरिका में स्थित है। ठीक है, बाद बाकी जो झील सुपीरियर है यानी कि सुपीरियर झील है वह विश्व की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, तो ये है सुपीरियर। बाद बाकी जो इरी और ओंटारियो झील है इसके मध्य विश्व का प्रसिद्ध नियाग्रा जलप्रपात स्थित है। तो ये भी फैक्ट पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किन झीलों के मध्य विश्व प्रसिद्ध नियाग्रा जलप्रपात स्थित है, तो इरी और ओंटारियो झीलों के बीच। ठीक है, अब इन झीलों में सुपीरियर सबसे बड़ी झील है और ओंटारियो सबसे छोटी झील है। बाद बाकी इन झीलों को पूर्व से पश्चिम या फिर पश्चिम से पूर्व के क्रम में लगाने के लिए भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप लोग याद रखना अगर हम लोग पूर्व से पश्चिम की बात करें तो सबसे पहले ओंटारियो, फिर इरी, फिर ह्यूरॉन, फिर मिशिगन, फिर सुपीरियर। ठीक है, थोड़ा सा मैं आपको मैप पर भी इन झीलों की अवस्थिति को दिखा दूं तो ये आपकी हैं ग्रेट लेक्स। ठीक है, यहाँ से यूएसए और कनाडा की सीमा है और यहाँ पर आप देखेंगे कि पांच झीलों का समूह है जिसे ग्रेट लेक्स कहते हैं ये। ठीक है, और यहाँ पर ध्यान रखना कि इन झीलों के पास कुछ प्रमुख औद्योगिक केंद्र भी अवस्थित हैं। तो सुपीरियर झील की बात करें, इसके पास डुलुथ है जो कि एक बहुत बड़ा औद्योगिक केंद्र है। मिशिगन की बात करें तो इसके पास गैरी और शिकागो नाम के औद्योगिक केंद्र हैं। और इरी की बात करें तो इसके पास है डेट्रॉइट जो कि विश्व में ऑटोमोबाइल का सबसे बड़ा केंद्र है। ठीक है, तो ये बात हो गई ग्रेट लेक्स की। उसके बाद अगर हम लोग उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की और झीलों को देखें तो इसमें कनाडा की जो झीलें हैं Great Bear, Great Slave, Athabasca, Winnipeg, Manitoba और रेंडियर, ये सभी झीलें कनाडा में स्थित हैं। नाम याद कर लीजिए, मोस्ट ऑफ द लेक्स यहाँ से पूछी जा चुकी हैं। ठीक है, Great Bear, Great Slave, Athabasca, Winnipeg, Manitoba और रेंडियर, ये सभी कनाडा की प्रमुख झीलें हैं। उसके बाद ग्रेट सॉल्ट लेक, तो ये यूएसए यानी कि अमेरिका की खारे पानी की झील है, ग्रेट सॉल्ट लेक। उसके बाद फिंगर लेक बहुत पूछा जाता है, तो फिंगर लेक यानी कि अंगुलियों नुमा जो झील है, ये कुछ छोटी-छोटी झीलों की श्रृंखला है जो उंगलियों की आकृति जैसी है, इसीलिए इसे फिंगर लेक कहते हैं। और ये अमेरिका के न्यूयॉर्क राज्य में स्थित है। ठीक है, तो फिंगर लेक कहाँ पर स्थित है? अमेरिका के न्यूयॉर्क में। तो ये हो गई उत्तरी अमेरिका की झीलें। देखिए ये जो कनाडा वाली झीलें थी, लेक बियर, स्लेव, अथाबस्का, और देखो ये है ग्रेट साल्ट लेक जो यूएसए में स्थित है। ठीक है, एक लेक वहां पर, यहाँ पर और है विनिपेग कनाडा वाली। तो इन सभी को आप यहाँ पर देख लेना। बात बाकी मैंने आपको यहाँ से ये सारी बता दी हैं, Great Bear, Great Slave, Athabasca, Winnipeg, Manitoba और रेंडियर आपके मैप में नहीं थी। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करेंगे दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के झीलों की। तो यहाँ बस तीन प्रमुख झीलें हैं, ठीक है, एक एक करके हम लोग इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले है टिटिकाका, बहुत ही इंपॉर्टेंट झील है और ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में बोलिविया और पेरू के मध्य अवस्थित हैं, ठीक है। बात बाकी एक फैक्ट यहाँ से याद रखना कि यह विश्व की सबसे ऊंची नौकागम्य झील है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित नौकागम्य झील कौन सी है, तो टिटिकाका, ठीक है। बाद बाकी अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, मुझे फैक्ट याद आ गया कि विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है, तो वो है एशिया महाद्वीप में स्थित थिसो सिकरू, जो कि कहां पर है, तिब्बत वाले क्षेत्र में, ठीक है। नाम याद रखना थिसो सिकरू, ये दुनिया की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील है और थिसो सिकरू जो झील है वो एशिया महाद्वीप के तिब्बत वाले क्षेत्र में अवस्थित है। तो विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित नौकागम्य झील कौन सी है, टिटिकाका। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये नौकागम्य झील क्या होती है, तो एक ऐसी झील जिसमें कि कोई नौका आसानी से चल जाए। अब नौका के लिए चौड़ाई होनी चाहिए, लंबाई होनी चाहिए और एक उपयुक्त मात्रा में गहराई होनी चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित जो नौकागम्य झील है वो है टिटिकाका, क्योंकि इसमें नौकाएं बड़ी आसानी से चलाई जा सकती हैं। उसके बाद पोपो झील, ये देखो बोलीविया में है। पोपो झील कहाँ पर है, बोलीविया में। मरकाइबो झील ये भी पूछी जा चुकी है, तो ये कहाँ पर है, ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के वेनेजुएला में है और इस झील में दुनिया का सबसे बड़ा पेट्रोलियम भंडार पाया जाता है। तो ये क्वेश्चन खूब पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किस झील में दुनिया का सबसे बड़ा पेट्रोलियम भंडार पाया जाता है, तो ये है मरकाइबो झील, जो कि वेनेजुएला में स्थित है। थोड़ा सा हम लोग मैप में अगर इन झीलों को देखें तो ये देखो है टिटिकाका झील, और बाद बाकी मैप में किसी को दिखाया नहीं गया है, तो टिटिकाका झील ये रही। यहीं पर आप देखेंगे तो कौन सी झील होगी, मरकैबो झील वेनेजुएला में, और एक आपकी थी कौन सी, एक थी मरकाइबो और पोपो झील, ये यहाँ पर मैप में नहीं दी गई हैं, ठीक है। तो टिटिकाका, मरकैबो और पोपो झील ये आपकी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की झीलें हो गई। और अब हम लोग बात करते हैं यूरोप की झीलों की, ठीक है। तो यूरोप की झील की बात करें तो सबसे पहले कॉन्स्टेंस की बात करेंगे। ये झील आल्प पर्वत में स्थित है और कहाँ पर? जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड का जो मिलन स्थल है वहीं पर इस झील की अवस्थिति है। और जो यूरोप की राइन नदी है वो इस झील से होकर गुजरती है, ठीक है। तो याद रखना, कॉन्स्टेंस झील आल्प्स पर्वत में स्थित है और कहाँ पर? जर्मनी, ऑस्ट्रिया और स्विट्जरलैंड के मिलन बिंदु पर। बाद बाकी राइन नदी इस कॉन्स्टेंस झील से होकर गुजरती है। बैटर्न और बैनर्न झील की बात करें तो ये कहाँ पर है? स्वीडन में है। प्लिटविस झील की बात करें, पूछी जा चुकी है, प्लिटविस झील कहाँ पर है? क्रोएशिया में है। लडोगा झील पूछा जा चुका है, ये कहाँ पर है? ये रूस में स्थित मीठे पानी की झील है और यह यूरोप की क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी झील है। तो यूरोप की सबसे बड़ी झील कौन है? लडोगा। ओनेगा की बात करें, दोनों पूछी जा चुकी हैं, लडोगा और ओनेगा। तो ओनेगा झील भी रूस की मीठे पानी की झील है, जो लडोगा के बाद यूरोप की क्षेत्रफल के दृष्टि से दूसरी सबसे बड़ी झील है। तो यूरोप की सबसे बड़ी झील लडोगा और उसके बाद ओनेगा, ये दोनों झीलें मीठे पानी की झील है और रूस में स्थित हैं। तो ये हो गई आपकी विश्व की सभी प्रमुख झीलें। बाद बाकी हम लोग ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की बात करें तो वहाँ पर कोई ऐसी खास इंपॉर्टेंट झील नहीं है जिससे कि आपकी परीक्षा में प्रश्न बने। तो ये जो महाद्वीप थे और इनमें जो भी झीलें थीं उनकी चर्चा हम लोगों ने कर ली है और यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा, तो बहुत अच्छी तरीके से इस चैप्टर को तैयार कीजिए, बार-बार चीज़ों को देखिए ताकि आपको ये सारे फैक्ट याद हो सकें, क्योंकि आपके पास इतना ज़्यादा डाटा हो जाएगा कि झीलों को याद करना है, ठीक है, और हम लोग लगातार देख रहे हैं तो ज्वालामुखी को याद करना है, कौन सी पवन कहाँ चलती है, कौन से घास के मैदान कहाँ हैं, तो ये सारी चीज़ें तभी याद होंगी जब आप लगातार रिवीजन करेंगे और बार-बार वीडियो को देखेंगे और जो मैं बता रहा हूँ उसको सुनेंगे, तब चीज़ें आपको कंठस्थ होंगी। तो ठीक है, पूरी वीडियोस को देखिए, लोगों तक इन वीडियोस को पहुंचाइए और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।